इस खास रिपोर्ट में हम आपको सुपस्टार खेसारी लाल यादव के बारे में बताने जा रहे हैं दरसल शुरुआत से ही सुपस्टार खेसारी लाल यादव लोग गायक और साथ ही एक अच्छे एंटर्टेनर भी रहे हैं शुरुआत में उन्हें बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ा भोचपुरी गायक बनने के लिए पैसो का होना बहुत जरूरी था पैसो को इकठा करने के लिए उन्हें लिट्टी चोखा बेचना पड़ा इसके लिए उन्होंने अपनी फोर्स की बड़ी नौकरी छोड़ दी कुछ सालों बाद उन्होंने भोचपुरी आल्बम में गाना शुरू किया जहां उन्हें उत्तरप्रदेश, बियार और जारकंड और जहां भोचपुरी बोली जाती है उनके गीतों का बेशुमार प्यार मिरा उन्होंने सैक्डो भोचपुरी हिट गाने गाए पियवा गए रे हमार सौधी रे भाउजी जैसे कई सुपर हिट गाने रिलीज भी हुए और सुपर हिट भी साबित हुए 2012 में रिलीज हुई उनकी फिल्म साजन चरे ससुराल ने उन्हेरा तुराद भोचपुरी फिल्मों का सुपरस्टार बना दिया इसके बाद उन्होंने पीछे मुड़ कर नहीं देखा उन्होंने पवन सिंग दिनेश लाल यादव जैसे कई बड़े सुपरस्टार्स के साथ काम किया और आज उन्हीं के साथ गिंती में सुपरस्टार्स में आते हैं नेक्स्ट नाई न्यूस भोचपुरिया के रिपोर्ट